लेकिन इंडिया किसी के पास इतनी दम हम नहीं है कि इंडिया को वहां से किक ऑफ करे। <clears throat> बरतानिया किसी भी सूरत में पाकिस्तान और इंडिया की जो कश्मीर के हवाले से कंट्रोवर्सी है इसके अंदर फुली पेनिट्रेट तो नहीं कर सकती।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। आज pak media kashmir के बारे में बात कर रहा है। pak media कह रहा है कि UK ने कश्मीर पर एक बातचीत की है, तो उसकी वजह से pakistani media बहुत ही ज़्यादा खुशी है। तो pakistani media का एक पैनलिस्ट कह रहा है कि UK के कश्मीर पर बातचीत करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि UK कश्मीर पर इससे ज़्यादा कुछ करने वाला नहीं है और दुनिया का कोई भी दूसरा देश कश्मीर पर भारत के सामने खड़ा नहीं होगा, क्योंकि सब जानते हैं कि कश्मीर के मामले पर अगर वो भारत के सामने खड़े हुए तो भारत उनका क्या हाल करेगा। तो कश्मीर के मामले में सभी भारत से डरते हैं और कभी भी भारत के सामने खड़े नहीं होंगे, और पाकिस्तान के लिए तो कभी नहीं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर बरतानवी parliament में भी सदाए एहतजाज। पाबंदियों के ख़ात्मे का मुतालबा। मुबस्सर ग्रुप ने वादी के दौरे की इजाज़त मांग ली। बड़ा अहम मामला है, बहुत अहम इशू है, लेकिन भारत की हठधर्मी भी बरकरार है। मकरूह चेहरा पूरी दुनिया देख रही है। तो क्या कहेंगे आप वकास?
उनके बुनियादी हकूक़ पर डाका डाल दिया गया, उन पे तलीमी पाबंदियां लगा दी गई। लेकिन ये बड़ी बदकिस्मती है कि कश्मीर में ये तमाम मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, लेकिन हमारी इंटरनेशनल कम्युनिटीज़, हमारी तमाम एन जी ओज़ और तमाम हकूक़ जो इंसानी के तर्जुमान वो इस वक्त हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं। लेकिन इंडिया किसी के पास इतनी दम हम नहीं है कि इंडिया को वहाँ से किक ऑफ करे, चूँकि इलीगल तरीके से इंडिया ने वहाँ पे कब्जा कर रखा है। और हमारा चूँकि यूएन चार्टर मौजूद है, जनरल असम्बली मौजूद है, at the same time security council मौजूद है, जिसका तो काम ये है कि पूरी दुनिया में जहां जंगो जदाल की सूरत हाल पैदा हो, जहां पे मजालिम ढाए जाएं, तो security council must play their prominent role. लेकिन अनफॉर्चुनेटली कश्मीर के मसले को एक साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, वहां पे लोगों पे जुल्म किया जा रहा है, उनके फंडामेंटल राइट्स को मुनक़ता कर दिया गया। लेकिन ये बड़ी अनफॉर्चुनेट चीज है।
ऐसा ही है वकास, ऐसा ही है। लेकिन मुझे जो जानना है वो ये है कि अब तो सदाए कश्मीर बरतानवी parliament में भी बुलंद हो रही है, तो कैसे देख रहे हैं ये दुनिया में आवाज़ उठती हुई?
देखिए, कुछ चीज़ें हैं जो सिंबॉलिक तौर पे की जाती है, अलामती तौर पे की जाती है। <clears throat> बरतानिया किसी भी सूरत में पाकिस्तान और इंडिया की जो कश्मीर के हवाले से कंट्रोवर्सी है या एक कन्फ्लिक्ट है या बोन ऑफ कंटेंशन है या एप्पल ऑफ डिस्कार्ड है, इसके अंदर फुली पेनिट्रेट तो नहीं कर सकती। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि दुनिया के अंदर इस वक्त बेशुमार ऐसी रियासतें मौजूद हैं जो माशी सूरत हाल की बजाय, इकॉनमी की बजाय मेरिट पे बात करने के लिए तैयार है या मेरिट पे किसी का मौक़िफ़ सुनने के लिए, उसे ऑन बोर्ड लेने के लिए ना सिर्फ बरतानिया को बल्कि यूएसए को भी इसमें अपना अहम तरीन किरदार अदा करने की ज़रूरत है। रशिया है, चाइना है।
सही वकास, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन वज़ीर ख़ारजा भी यही कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि बरतानवी पार्लिमान में कश्मीर पर बोलना या भारतीय मज़ालम पर बहस जो हो रही है वो खुश आइंद है। कितनी खुश आइंद आपको लगती है? और दूसरा, कहीं ना कहीं कोई नताइज नज़र आते हुए नज़र आ रहे हैं आपको?
देखें, इससे पहले भी जब बंद कमरा इजलास हुआ था, if you can exactly remember that specific moment कि जब पाकिस्तान ने सिक्योरिटी काउंसिल में ये मसला उठाया था तो उस वक्त भी यूएसए था, यूके था, चाइना था, रशिया था, ये वो स्टेट थी जिन्होंने बंद कमरा इजलास के अंदर कश्मीर के मौक़िफ़ पे पाकिस्तान की खिदमात को सराहा भी था और पाकिस्तान की जो नैरेटिव था, जो प्रोस्पेक्टिव था, उससे बिल्कुल ऑन बोर्ड लिया था। लेकिन उसके बाद आपने देखा कि कोई हाथी रहा इसके अंदर दूरस नताइज बरामद नहीं हुए।
ये हमने पहले भी देखा, बहुत सारे मामूलात ऐसे नज़र आते हैं, बल्कि हमारी जो सफारतकारी है उसने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। लेकिन ये सारी चीज़ें या बातें अपनी जगह पे, मैं तो ये जानना चाहता हूँ कि वो जुल्म, वो तशद्दुद, वो जबर जो कश्मीरियों पे हो रहा है, कोई ऐसी सूरत हाल, कोई ऐसी उम्मीद की किरण कि वो कब ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, और ये जितने भी हेल्दी जेस्चर्स हैं ये कब अपने नतीजे को पहुंचेंगे? मुकम्मल कोई ऐसी बात सामने नहीं आ रही कि ये मामला हल होता हुआ नज़र आए।
अदील, आपने बजा फरमाया कि मसला कश्मीर का हल कब निकलेगा, कहाँ निकलेगा, कौन सा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया जाएगा, ये वो तमाम बुनियादी सवालात हैं जो कि तमाम पाकिस्तानियों के और तमाम कश्मीरियों के अज़हानों कुलूब पर ज़रूर रक्स करते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जहाँ पे इंटरनेशनल लॉ मौजूद है, इंटरनेशनल फोरम्स मौजूद हैं और स्पेशली सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असम्बली मौजूद हैं, तो मैं अगर बतौर स्टूडेंट ऑफ लॉ ये चीज़ आपका ज़रूर गोश गुजार करना चाहूँगा कि मसला कश्मीर का अगर एमिएबली और एमिकेबली हल चाहते हैं तो 1948 की जो रेजोल्यूशन थी जिसके अंदर ये डिसाइड किया गया था कि कश्मीर के मसले का हल आलमी करारदादों की रोशनी में तय किया जाएगा, और वो आलमी करारदादें किसकी होंगी? वो आलमी करारदादें एमिएबली और एमिकेबली जो डिसाइड की जाएंगी या स्टैब्लिश की जाएंगी वो हमारी यूएनओ की जनरल असम्बली की और सिक्योरिटी काउंसिल की असिस्टेंस और एड के बगैर नहीं की जा सकी। मौजूदा दौर कभी भी न्यूक्लियर वार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता।
अगर पाकिस्तान और इंडिया न्यूक्लियर वार में आता है कश्मीर के मामले पे, तो मैं ये समझता हूं कि पूरी दुनिया इससे सफर करेगी और आधी आबादी इससे अफेक्टेड भी होगी। क्योंकि इससे पहले जो नागासाकी की जंग थी उसमें तो पूरी दुनिया ने देखा दूसरी जंग अजीम में कि इस कदर नस्ल कुशी हुई कि वहां पे लोगों की जो नस्ल थी वो कई कई साल तक आगे परवान न चढ़ पड़ी, चढ़ सकी, शहर तबाह हो गए।
बिल्कुल बिल्कुल
इसलिए ये मसला कश्मीर का हल सिर्फ एक ही सूरत मुमकिन है कि सिक्योरिटी का किरदार अदा करे, जनरल असेंबली अपना किरदार अदा करे और हमारी यूएनओ में बैठे हुए जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जो परमानेंट मेंबर्स हैं, जो दुनिया में अपने आप को चुधराहट के काबिल समझते हैं और दुनिया में चौधरी बने बैठे हैं, उनको चाहिए कि वो एमीएबली और एमिकेबली इस मैटर को रिजॉर्ट करे। चूंकि ये तो वो स्टेट्स हैं जो सिर्फ ना के।
सही, चलें बिल्कुल, मैं भी दुआ गो हूँ, हम दुआ गो हैं कि वाकई ये किरदार अदा होना चाहिए।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो UK कश्मीर पर ऐसी चीज़ें करता रहता है क्योंकि UK में कई ऐसे parliament के लोग हैं जो कश्मीर का मामला पाकिस्तान के लिए इस तरह से उठाते हैं ताकि कश्मीर का मामला pakistani media रिपोर्ट कर सके, क्योंकि वो लोग किससे पैसा लेते हैं ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं। और कुछ पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग भी हाउस ऑफ लॉर्ड्स में है और इसीलिए वो लोग ऐसी हरकतें करते रहते हैं ताकि कश्मीर का मामला दुनिया में उठे। पर pakistani media ने जैसा कहा कि UK इस मामले पे बातचीत से ज़्यादा और कुछ करने वाला नहीं है। और UK भी ये इसीलिए कर रहा है क्योंकि उन्हें अपने parliament से दबाव पड़ता है कश्मीर पर बातचीत करने के लिए, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि उनके parliament और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में कुछ पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग हैं या ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान से पैसा लेते हैं, तो इसीलिए कश्मीर पर वो ऐसी बातचीत करते हैं और इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं करते और वो कभी करेंगे भी नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि कश्मीर पर अगर उन्होंने ऐसी कोई हरकत की तो उनका क्या हाल होगा। और कश्मीर के मामले को अगर उन्होंने कोई भेदभाव के बिना देखा तो उन्हें पता चल जाएगा कि कश्मीर के मामले में कौन सच बोल रहा है कौन झूठ। कश्मीर पर पाकिस्तान का झूठ सबके सामने आ जाएगा और भारत ने कई बार कश्मीर पर पाकिस्तान का झूठ सबके सामने लाया है। तो UK का इस कश्मीर पर बातचीत करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि UK सिर्फ ये दबाव के तौर पे कर रहा है। और UK ने पहली बार नहीं किया, UK ने ये चीज़ कई बार की है और हर बार इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि भारत ने दुनिया को ये बता दिया है कि कश्मीर भारत का अभिन्न अंश है और कोई भी देश इस पर बातचीत नहीं कर सकता कि कश्मीर को आज़ादी मिलेगी या नहीं, क्योंकि कश्मीर का मामला सुलझ चुका है, कश्मीर भारत का हिस्सा है। तो चलिए अब pakistani media जो कह रहा है उस पे आते हैं। pak media जो कह रहा है कि उनकी शिक्षा पर पाबंदी है, ये पूरा झूठ है। कश्मीर में कई स्कूल है और जब कर्फ्यू लगता है तभी स्कूलों को बंद किया जाता है, वरना स्कूल खुले रहते हैं। तो ये कहना कि कश्मीर में शिक्षा पर पाबंदी है, ये पूरा झूठ है। सिर्फ कर्फ्यू के वक्त ही स्कूलों को बंद किया जाता है, वरना स्कूल खुले ही रहते हैं। और कर्फ्यू भी किस लिए होता है ये आप सबको पता है। पाकिस्तान से जो पैसा लेते हैं वो जब कश्मीर में झमेला करते हैं तभी कर्फ्यू लगता है, वरना कश्मीर पूरा शांत ही रहता है। और pak media ने जो कहा कि कश्मीर पर भारत ने इलीगल कब्जा करके रखा है, ये पूरा झूठ है। कश्मीर हमेशा से ही भारत का हिस्सा था और भारत ने किसी भी जगह पर कब्जा करके नहीं रखा है। पाकिस्तान ने पीओके पर कब्जा करके रखा है, पीओके कभी भी पाकिस्तान का हिस्सा नहीं था। तो ये कहना कि भारत ने कश्मीर पर कब्जा करके रखा है, ये पूरा झूठ है। पाकिस्तान ने पीओके के ऊपर कब्जा करके रखा है। और pak media जो यूएन के कश्मीर रेजोल्यूशन की बात करता है वो वाइट हो चुका है, क्योंकि कश्मीर पर पाकिस्तान ने भारत के साथ शिमला में एग्रीमेंट किया था कि कश्मीर भारत और पाकिस्तान के बीच का मामला है, इसमें यूएन का कोई रोल नहीं है। और क्योंकि शिमला का एग्रीमेंट कश्मीर रेजोल्यूशन के बाद हुआ था, तो शिमला का एग्रीमेंट ही अभी लागू होगा, क्योंकि शिमला एग्रीमेंट ने यूएन के रेजोल्यूशन को वाइट कर दिया था। तो इस मामले में पाकिस्तान पूरा गलत है, यूएन का कश्मीर पर कोई रोल नहीं है। और भारत ने आर्टिकल 370 ख़त्म करके पाकिस्तान को ये बता दिया है कि कश्मीर भारत का ही हिस्सा है। और अब अगर कश्मीर पर बातचीत होगी तो उसमें ये फैसला होगा कि पीओके का क्या किया जाए, क्योंकि भारतीय कश्मीर का मामला सुलझ चुका है। और pak media जो यूएन के क्लोज डोर मीटिंग की बात कर रहा है, उसमें इस आदमी को किसने बताया कि उसमें क्या बातचीत हुई है, क्योंकि वहाँ तो कोई नहीं था। तो इससे कैसे पता चला कि उसमें पाकिस्तान का जो पॉइंट ऑफ व्यू है कश्मीर पर उसे माना गया है। तो इससे ही पता चलता है कि पाकिस्तान कश्मीर के मामले पर कितना झूठ बोलता है कि यूएन के क्लोज डोर मीटिंग में क्या हुआ उस पर भी पाकिस्तान खुलेआम झूठ बोल रहा है। और ये pakistani media का एंकर कुछ कह भी नहीं रहा कि आपको कैसे पता चला, क्योंकि उसे भी पता है कि ये आदमी कश्मीर पर झूठ बोल रहा है।
और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pak media जो कह रहा है कि कश्मीर पर हम जंग नहीं करना चाहते, क्योंकि जंग से दुनिया को बहुत ही ज़्यादा मुसीबत हो जाएगी और दुनिया तबाह हो जाएगी, क्योंकि दोनों के पास ही तो एटम बम है और दोनों इसका इस्तेमाल करेंगे। तो कश्मीर पर जंग भारत भी नहीं करना चाहता और पाकिस्तान अगर अपनी हरकतें बंद कर दे तो दोनों देशों के बीच कोई झमेला भी नहीं होगा। पर पाकिस्तान अगर ये झूठ बोलता रहा कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और कश्मीर पर भारत ने कब्जा करके रखा है और पाकिस्तान ने अगर अपनी हरकतें भारतीय कश्मीर में जारी रखी तो पाकिस्तान का ये कहना कि हम जंग नहीं करना चाहते, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान ने अगर ऐसी हरकतें जारी रखी तो ये कभी भी बहुत ही आगे बढ़ सकती है। तो पाकिस्तान को अपनी हरकतों पर काबू रखना पड़ेगा अगर वो जंग नहीं चाहते। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.